इस था आपको प्रैक्टिकल करके बताया है कि कैसे आपको यूज करना है क्या इसमें चेंजिस एक उडिक्षिटिंग में स्टेटिंग में सेटिंग में एक शौमी टीटियस का बड़ा सवाल खुलासा होने वाला है दोस्तों आज इसी चैनल पर और यहाँ पर एक स्पेशली स्क्रीन इडर के लिए फीचर आया है तो मतलब कमाल धमाल वीडियो होने वाली एंड तक जरूर देखना मज़ा आएगा आपको वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना सब भी के साथ शेयर कर देना चैनल को सब्सक्राइब को एसी कमाल कमाल की वीडियो जहां पर आपको देखने को मिलती रहती है मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दू कि हम यूज कर रहे हैं रेड्मी का 12 5G और इसमें आया है हाइपर OS का अपडेट यानि के Android 14 तो सबसे बहले हम लोग अबाउट फोन में चलके देखते हैं कि क्या अपडेट है आपडेट है आपडेट है आपडेट फोन में चलेंगे तो यहां पर नोटिस करने वाली चीज़ है यह बोल रहा है OS version 1.0 मतलब यहां पर यह MIUI वर्जन नहीं है दोस्तों यह OS वर्जन हो गया है हाइपर OS version 1.0 आगे चलेंगे अंड्रोइड वर्जन 14 UKQ 1.230917.001 तो एंड्रोइड वर्जन हमारा 14 है इसमें तो जैसा कि श्याओमी ने कहा था कि एंड्रोइड 14 से आपको हाइपर OS मिलेगा तो यहां पर यह मिल चुका है आगे स्वाइप करेंगे आगे चलेंगे तो यहीं से आपको में चीजे पता चल गई है कि क्या क्या इसके अंदर जो है अब मतलब एंड्रोइड वर्जन का अपडेट आया हम लोग कुछ इसके चेंजिस के बारे में बात करते हैं तो यहां पर सबसे पहले क्या UI में कोई चेंज है तो जी हां UI का थ में चलेंगे अब यह आपको कुछ optimization के साथ देखने को मिल रहा है सेटिंग्स में आपको नोटिविकेशन बता रहा है यह देखेंगे स्वाइब करेंगे चेंज करके देखेंगे लिए लिए ओपन अप्डॉर तो काफी ज्यादा आपको जो है पहले जैसा फील आएगा ब बैटरी विगारा देखता है वो हम चेक करेंगे तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम हमको देखने को मिल रहे है जब यहाँ पर हम लोग स्वाइप कर रहे है तो टॉक्बै का स्वाइपिंग साउंड ऐसा आ रहा है जैसे कोई हैडिंग हम रीड कर रहे हो यहां पर फोकस ना हो लेकिन क्लिकेबल है आइटम्स तो यह थोड़ी सीन अक्सेसिविल्टी आप कह सकते हो बाकी इसका नोटिफिकेशन शेड क्विक सेटिंग सिमिलर है अल्मोस्ट अब चेंजीज जहां पर आये है वो है इसकी सेटिंग्स सेटिंग्स में हम लोग वन वाइवन देखेंगे स अब यहां पर देखें आपने नोटिस किया होगा वाइवाइव ब्लूटूथ ऑफ पहले यहां पर यह सिर्फ वाइवाइव ब्लूटूथ बोलता था ऑफ या वन नहीं बताता था ऐसी पोर्टेबल होट्सपोट में ही बताएगा देखें इसको एक्सेसिबिलिटी इंप्रूव्मेंट कह सकते हो जो इसमें हमको देखने को मिला है बाकी इन सब में कोई भी चेंज नहीं है साउंड एन वाइब्रेशन तो इसमें कुछ नई आपको जो है साउंड देखने को मिलेंगी इसकी जो बाइडिफोल नोटिफिकेशन टोन है वो कुछ चेंज हुई है सुनाते आपको किस तरह की हुई है यह देखें दुवारा टॉक बैक कॉन करेंगे दुवारा बचती नहीं दोस्तों शाओ में कोई नहीं लेकिन यह पॉंग जोस्तों लावा जैसी हो गए थोड़ी से लावा लावा का फील आरा लेकिन हां ठीक है आगे चलेंगे तो यह एक चीज़ आप यहाँ पर नोटीस करेंगे कि फिंगर्प्रिंट फेस डेटा यह आपको पहले सीक्योरिटी वाले ऑप्शन के अंदर देखने को मिलता था अब इन्होंने बाहर ही कर दिया है और आप कुछ ऐसा देखिए कि यह सैमसंग जैसा फील लाने की देगी है ना तो यह कुछ शाओमी यह सैमसंग जैसे आड करने कोशिश कर रहे है तो यह एक बढ़िया हमको एक्सेजबिल्टी इंप्रूब्मेंट ही आप कह सकतो देखने को मिला है सेटिंग्स में आगे चलेंगे यह सब सेम है हमारे फीचर आगे चलेंगे अब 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 आपकरेंगे तो इसमें भी कुछ चोटी मोटी चीज़े आई है बट हम लोग में बात करेंगे अब यहां पर हम विजन टैब में चलेंगे तो अब यहां पर ना एक बहुत ज्यादा बहतरीन आया है जिसका नाम है टाइपिंग स्टाइल जो कि स्क्रीं डिडर के लिए यह देखें टाइपिंग स्टाइल अप्लाए वें स्क्रीं डिडर इस ओन तो सबसे पहले हम लोग इस फीचर को समझते हैं कि फीचर क्या है तो गई यहां पर जो आप टाइपिंग करते हूं इसका स्टाइल यह आपको बताएगा तीन स्टाइल इसमें दिए गए है सबसे पहला है अब इसका मतलब क्या है जहां तक मैंने इसको यूज करके देखा है आपकी टाइपिंग स्पीड बढाता है तच में और स्टैंडर्ड में आपको कुछ जादा अंतर पता नहीं चलेगा बट आप स्टैंडर्ड टच करके रखोगे ना तो देखना है किस तरह से फास्ट अ अनॉंस्मेंट करता है तो कि ट्लिक करके आपको कुछ आप करके दिखाते हैं अब करके नाशी सब्सक् era करेगे किकटा टाइपिंग कर रहा ही यह आनाॉंस्मेंट हिक लगा जे मतलब तुरं तुरंद फास्ट रहा है और यह आनांस्मेंट कर रहा है और यह specially जब screen reader on होगा तभी apply होगा है ना तो एक बहतरीन feature Xiaomi ने लाया है मुझे अच्छा लगा देखकर कि specially screen reader के लिए जो है यहाँ पर यह feature add हुआ है तो सेटिंग में थे कुछ यही major major changes मैंने आपको बताए है अब बाकी कुछ जो changes हुए वह आपको बता चुका हूँ अब एक बहुत बड़ा सवाल क्या Xiaomi TTS आया है खुद ही देख लीजे चलते है text to switch setting में दोस्तो तो अभी Google TTS से लिए है देखते हैं बस एक यह दोस्तो ओटो TTS भी उस करना बन कर दिया है हमने तो क्या कहना है इसके बारे में मेरा तो गाइस Xiaomi TTS का पहली चीज़ तो कुछ confirm नहीं था Xiaomi नहीं ऐसा कुछ officially कभी बताया नहीं था बट अनुमान लगाया जा रहा था community के द्वारा हमारे द्वारा कि यह आएगा बट ऐसा कुछ आया नहीं है फिल हाल तो हो सकता आगे आ जाए फिर से अनुमानी लगाया जा रहा है तो दोस्तो खुछी थोड़ी सी इस बात पर जाती है इसलिए मैंने end में बताया आपको लेकिन हाँ कुल मिलाकर overall conclusion क्या निकलता है जो update आया है यह काफी हद तक अच्छा है guys है ना मुझे अच्छा लगा है क्योंकि काफी ज्यादा improvements इसमें हुए है शामी ने जैसा वादा किया था यह उस तरह से update आया है लेकिन एक और चीज़ बोली गई थी कि lightweight होगा तो क्या है lightweight है जी हा थोड़ा बहुत यह lightweight है Android से हलकि यह use Android ही कर रहे है जैसा कि आपने वहाँ भी सुना था Android version 14 लेकिन इनो ने मुझे बस इतना लग रहा है कि MIUI का नाम चेंज करते है HyperOS किया है कुछ optimizations किया है बाकी कुछ ज़्यादा change नहीं किया है हम सोच रहे हैं Android को replace कर देगा बट हाँ ह हो सकता है भी नए नए है Android 14 है security update भी एक pending है तो हो सकता है update करने के बाद कुछ इसमें changes हमको देखने को मिल जाए तो यही कुछ था guys HyperOS उमीद आपको जो है वीडियो पसंद आई होगी और यह मेरे फोन में वैसे नहीं मिला था मुझे बहुत जादा help करी है इस वीडियो को वोनाने में भी मांचु सर ने तो बहुत बहुत धन्यवाद जब को वाद सुनी दोस्तो वह कॉल पर ठी टॉक बेक की हमारे भाट साथ है रेख अब क्या हुआ तो hacking वाशु टैक वीजन पर भी इसकी वडिया आपको जल्दी डेखने को लिए सबस्काइब करो भीया कैसे सब्सक्राइब कर लो आपके लिए आती रहेंगी वाट सेपों टेली कराम गुरूप में आप लोग और पिसी जूड़ सकते हो यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते एक सी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइ